कांग्रेस महासचिव और यूपी कांग्रेस की प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा ने कांग्रेस अधिवेशन के दौरान एक ऐसा बयान दिया जिससे यूपी में बड़ा संदेश गया है। अब इस सवाल उठने लगा है कि क्या बीएसपी और समाजवादी पार्टी कांग्रेस महासचिव का ये संदेश मानेंगे? दरअसल कांग्रेस महासचिव ने बीजेपी के खिलाफ लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी एकता का सीधा संदेश दिया है। उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर लोगों को बीजेपी की विरोधी सभी पार्टियों से एकजुट होकर लड़ने की उम्मीद है, लेकिन सबसे ज़्यादा उम्मीद कांग्रेस से है। प्रियंका गांधी ने कहा, चुनाव में एक साल बचे हैं, जितनी पार्टियाँ हैं जिनकी विचारधारा बीजेपी से विपरीत है, उनसे उम्मीद है कि एकजुट होकर लड़े, लेकिन सबसे ज़्यादा और उम्मीद कांग्रेस से है। उन्होंने कहा कि संगठन को लेकर कई चुनौतियाँ हैं जिनसे निपटना है और गांव-गांव तक जाकर लोगों से मिलना होगा। कांग्रेस नेता ने कहा, पार्टी का संदेश और सरकार की विफलताओं को लोगों तक पहुंचाए। राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा से कांग्रेस की विचारधारा की लंबी लकीर खींचकर दिखाई है। अब उनके इस बयान का सबसे पहला और सीधा संदेश सपा और बसपा के लिए माना जा रहा है। राजनीति के जानकार बताते हैं केंद्र का रास्ता यूपी से होकर जाता है। ऐसे में अगर बीजेपी के खिलाफ यूपी में कांग्रेस विपक्षी दलों को एक कर पाए तो उनके लिए यह बड़ी कामयाबी होगी। हालाँकि दूसरी ओर अगर ऐसा होता है तो बीजेपी भी टेंशन में आ सकती है। प्रियंका गांधी का संदेश विरोधी दलों के लिए है, लेकिन इस राजनीतिक गठबंधन के आसार काफ़ी नज़र आ रहे हैं। इस संबंध में अखिलेश यादव और मायावती ने पहले ही किसी और दल से गठबंधन करवाने का ऐलान कर दिया है। अब गठबंधन कराने के लिए उन्हें अपना फैसला बदलना होगा। सीबीआई का आरोप है कि मनीष सिसोदिया ने शराब घोटाले में आपराधिक साजिश रची और उन्होंने सबूतों को मिटाने की कोशिश की। सिसोदिया ने रविवार की रात सीबीआई हेडक्वार्टर में गुजारी। उन्हें सुबह राउत एवेन्यू कोर्ट में पेश किया जाएगा। उधर इस मामले में राजनीति भी शुरू हो गई है। मनीष बेकसूर है, उनकी गिरफ्तारी गंदी राजनीति है। आम आदमी पार्टी के सिसोदिया की गिरफ्तारी के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन करने का ऐलान किया है। दिल्ली की शराब नीति में कथित घोटाले हैं। इस मामले में मनीष सिसोदिया को सीबीआई ने गिरफ़्तार कर लिया है। मनीष सिसोदिया को सीबीआई ने रविवार को पूछताछ के लिए बुलाया था। नौ घंटे की पूछताछ के बाद एजेंसी ने उनको गिरफ़्तार कर लिया। सीबीआई का आरोप है कि मनीष सिसोदिया ने शराब घोटाले में आपराधिक साजिश रची और उन्होंने सबूतों को मिटाने की कोशिश की है।